Hey guys, welcome to success Dilip. मैं दिलीप कुमार, स्वागत है आपका इस वीडियो में। तो दोस्तों एक बहुत अच्छी खासी रिक्रूटमेंट लेकर आया हूं आप सभी के के लिए। वैकेंसी निकाली गई है डीआरडीओ की तरफ से, यानी कि defence research and development organisation की तरफ से। टोटली परमानेंट जॉब्स की वैकेंसीज है, सरकारी नौकरी है जो कि ऑल इंडिया के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। पोस्टें भी यहाँ पर बहुत अच्छी खासी पोस्ट निकाली गई है और रिक्वायरमेंट जो निकाली गई है प्रोजेक्ट साइंटिस्ट की पोस्ट पर है। और इसकी सैलरी देखो यार, भर भर के सैलरी इस बार डीआरडीओ ने डिस्क्लोज किया है। टोटल नाइन्टी थाउजेंड, नब्बे हज़ार से लेकर दो लाख प्लस आपको सैलरी मिलने वाली है। सो प्लीज़ प्रोजेक्ट साइंटिस्ट की ये रिक्रूटमेंट काफ़ी दिनों से अटकी हुई थी, फाइनली इसकी नोटिफिकेशन आई हुई है। दैट इज़ ग्रेट अपॉर्चुनिटी, क्योंकि इसके बाद एक बम्पर वैकेंसीज देखने को मिल सकती है जहां पर एमटीएस बोला जाता है। जी हाँ दोस्तों, एमटीएस की वैकेंसी निकलने वाली है डीआरडीओ की तरफ से। अप्रॉक्सीमेटली ये वैकेंसीज आपको सितंबर तक देखने को मिल जाएगी। इसीलिए गाइस पहले यहाँ पर वैकेंसी प्रोजेक्ट साइंटिस्ट की निकाली गई है। चलिए डिटेल नोटिफिकेशन वाइज बात करते हैं कि किस टाइप की ये पोस्ट है। अलग-अलग चार पांच तरह की पोस्टें निकाली गई है जो कि ऑल इंडिया के कैंडिडेट सभी अप्लाई कर सकते हैं। Fresher experience all candidate eligible हैं, दोनों के लिए वैकेंसीज है। चलिए डिटेल नोटिफिकेशन वाइज जानते हैं। इससे पहले रिक्वेस्टेड होगी, अगर आप अभी तक हमारे इस चैनल SUCCESS DILIP को सब्सक्राइब नहीं किए हैं, जल्दी से चैनल को गाइस सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें और इसी तरह गवर्नमेंट जॉब्स की अपडेट पल पल पाने के लिए बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें। ध्यान रखें, अगर आप आईटीआई हैं, डिप्लोमा हैं, बी बीटेक या फिर ब्रांच आपकी जो भी है वो कमेंट करके ज़रूर बताएं। साथ में अपना डिपार्टमेंट भी बताएं, किस डिपार्टमेंट में आप आपकी ड्रीम जॉब है, किस डिपार्टमेंट में जॉब देखना चाहते हैं। देखिए जिस डिपार्टमेंट कमेंट करोगे ना वो चेक करके यहाँ पर आ, बताई जाती है। अगर उसमें वैकेंसीज अवेलेबल होती है तो उसके लिए वीडियो हम लेकर ज़रूर आते हैं, तो ज़रूर कमेंट करें, आपके लिए है। चलिए आगे बढ़ते हैं, वीडियोज़ को लाइक कीजिए। सो गाइज ये है official notification ministry of defence, defence research and development organisation DRDO की रिक्रूटमेंट है। आरएसी यानी कि रिक्रूटमेंट असेसमेंट सेंटर, यहाँ से वैकेंसीज रिलीज की गई है। दिल्ली में आपकी पोस्टिंग होगी। क्लोजिंग डेट देख लो ग्यारह अगस्त दो हज़ार तेईस, टाइम है आपके पास क्योंकि लास्ट डेट है फॉर्म फिलअप करने की ग्यारह अगस्त तक। वैकेंसी जो है ये आपकी देख सकते हैं, self reliance and critical technology relevant to national security DRDO formulise extension programmes के अंदर में। इसी को लेकर प्रोजेक्ट साइंटिस्ट बी की रिक्रूटमेंट आउट की गई है, जो कि आरएसी की ऑफिशियल वेबसाइट पे विजिट करके आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी है देखो पचपन वैकेंसीज है। तो पचपन वैकेंसी डीआरडीओ में अगर आरएसी के बेस पे और प्रोजेक्ट असिस्टेंट प्रोजेक्ट साइंटिस्ट की निकलती है तो वैकेंसीज कम नहीं है, वैकेंसी बहुत अच्छी खासी है। पचपन वैकेंसी इस टाइप में बहुत है। ओके, वैकेंसी देखो सबसे पहले साइंटिस्ट एफ की निकाली गई है, इसमें ज़्यादा नहीं है, एक वैकेंसी है। हाईली एक्सपीरियंस है, प्लस सैलरी भी तो हाईली है, दो लाख बीस हज़ार सैलरी है यार, समझ सकते हो।
तो एज एजेड भी है। नेक्स्ट है प्रोजेक्ट साइंटिस्ट डी की, इसमें टोटल बारह वैकेंसीज है, फाइव ईयर की एक्सपीरियंस है, एक लाख चौबीस हज़ार छः सौ बारह रुपये सैलरी मिलेगी, forty five year of age limit है। नेक्स्ट वैकेंसी सबसे ज़्यादा है प्रोजेक्ट साइंटिस्ट सी की, ये वैकेंसी बहुत अच्छी खासी है। टोटल तीस पोस्ट पर रिक्रूटमेंट आउट की गई है, जहां पर मैक्सिम मैक्सिमम या फिर मिनिमम मानो तीन साल की मात्र एक्सपीरियंस है, एक लाख आठ हज़ार आपको सैलरी मिलने वाली है। इसमें चालीस साल एज लिमिट है, रिलैक्सेशन इसमें सभी कैंडिडेट को मिलेगी। Next vacancy project scientist B, क्योंकि हम अधिकतर जिस पोस्ट के नाम से जानते हैं वो पोस्ट का नाम है साइंटिस्ट बी की। टोटल बारह पोस्ट पर रिक्रूटमेंट आउट की गई है। यहाँ पर देखिए अभी तक नील है, होपफुली फ्रेशर अप्लाई कर सकते हैं। नब्बे हज़ार सात सौ नवासी रुपये आपको सैलरी मिलने वाली है। अठारह साल से लेकर पैंतीस साल की कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। इसमें फ्रेशर भी अप्लाई कर सकते हैं और एक्सपीरियंस भी अप्लाई कर सकते हैं। टोटल नंबर ऑफ पोस्ट है फिफ्टी फाइव। वैकेंसी देखो यही सब रिक्रूटमेंट है, ये आपकी एज लिमिट है, रिलैक्सेशन सभी को इसमें मिलती है। और ये एक शॉर्ट नोटिफिकेशन है जो एम्प्लॉयमेंट न्यूज़पेपर के ज़रिए रिलीज हुई है। जल्द ही आपको इसकी Official Notification देखने को मिलेगी आरएसी की ऑफिशियल वेबसाइट पे। ग्यारह अगस्त दो हज़ार तेईस तक फॉर्म लास्ट है, जहां तक आप अप्लाई कर सकते हैं ऑनलाइन के ज़रिए। इसमें क्वालिफिकेशन देखा जाए तो देखो गाइस, प्रोजेक्ट साइंटिस्ट बी में तो बी बीटेक मांगी जाती है, अलग-अलग ब्रांच के लिए होती है। तो ब्रांच ये Official Notification आएगी तो पता चलेगा कि किस किस ब्रांच से वैकेंसीज रिलीज़ की गई है। वैसे भी जितनी है इसमें एम ई एम टेक मांगा जा सकता है। साइंटिस्ट डी की पोस्ट पे इसमें भी B B tech B S C के लिए इंजीनियरिंग रिक्रूटमेंट आती है, साइंटिफिक सी के लिए निकलती है, इसमें आपकी डिप्लोमा एंड एक्सपीरियंस डिमांड की जा सकती है। और ये टोटली क्वालिफिकेशन एक्सपीरियंस जब Official Notification आएगी तभी पता चलेगी, लेकिन इतना ध्यान रहे कि इंजीनियरिंग कैंडिडेट के लिए ही वैकेंसीज है, approximately science engineering discipline, otherwise कोई भी कैंडिडेट अप्लाई नहीं कर सकता। जहां पर डिग्री या फिर जो डिप्लोमा करके डिग्री की है वो कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं यार। ओके, तो ये चीज़ ध्यान रखें, वैकेंसी आ चुकी है आप सभी कैंडिडेट के लिए, अगर आप एलिजिबल हैं तो ज़रूर अप्लाई कीजिएगा। कुछ ही दिन में आपको इसकी Official Notification देखने को मिल सकती है। टेलीग्राम चैनल है SUCCESS DILIP, आप वहां से जुड़ जाइए, यहीं पर ये नोटिफिकेशन मिलेगी, ध्यान रहे वहीं पर इसका नोटिफिकेशन मिलेगी SUCCESS DILIP का टेलीग्राम चैनल पे। और इसकी जब भी ऑफिशियल आएगी तो वहीं पर आपको इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। सो ज़रूर ज्वाइन कर लें सभी कैंडिडेट। तो होपफुली गाइस वीडियो यूजफुल लगी हो, please like share and subscribe जरूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।